हमने देखा ये स्पर्म है, ठीक है। स्पर्म कैसे बनता है इसका हमने प्रोसेस देखा बाकायदे कि प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स क्या होता है, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स क्या होता है, स्पर्मेटिड्स क्या होते हैं, फिर इसी स्पर्मेटिड्स से फाइनली स्पर्म बन जाते हैं, ठीक। अच्छा बच्चा, कुछ चीजें हमें देखनी है इसी में। जैसे सपोज कीजिए आपसे पूछा गया कि एक स्पर्मेटोगोनियम से कितने स्पर्म बने, तो एक्चुअली में ये एक स्पर्मेटोगोनियम था, इसने न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब किया सर्टोली सेल से, प्राइमरी spermatocyte बनाया, प्राइमरी spermatocyte के अंदर मियोसिस फर्स्ट हुआ जिससे secondary spermatocyte बना, फिर मियोसिस टू कंप्लीट हुआ जिससे चार स्पर्मेटिड्स बने, और यही चारों स्पर्मेटिड्स कन्वर्ट हो गए किसमें, स्पर्म में। तो एक स्पर्मेटोगोनियम से कितने स्पर्म बने, चार। तो हमें क्या याद रखना है, हमें याद रखना है एक स्पर्मेटोगोनियम से, भाई एक ही इसलिए गोनियम वर्ड यूज करें, एक स्पर्मेटोगोनियम से चार स्पर्म बनेंगे, ठीक। स्पर्मेटोगोनियम जो होता है ये डिप्लॉयड होता है, यानी two N equal to forty six chromosome होते हैं, लेकिन जो स्पर्म होते हैं ये हैप्लॉयड होते हैं और N equal to twenty three chromosome होंगे, ठीक। वही ट्वेंटी टू प्लस एक्स होगा या ट्वेंटी टू प्लस वाई होगा। तो एक तो हमें ये याद करना है, ठीक। इसके बाद बच्चा दूसरा चीज, एक प्राइमरी spermatocyte से कितने स्पर्म बने, चार स्पर्म बने, ठीक। तो एक प्राइमरी spermatocyte, एक प्राइमरी spermatocyte से भी चार स्पर्म बन रहे हैं। अच्छा, जो प्राइमरी spermatocyte होता है ये भी डिप्लॉयड होता है two N equal to forty six, क्योंकि प्राइमरी spermatocyte का मतलब ही होता है कि जो स्पर्मेटोगोनियम होता है वो स्पर्मेटोगोनियम न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करता है सर्टोली सेल से। जब स्पर्मेटोगोनियम न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब कर लेता है सर्टोली सेल से, तो उसी स्पर्मेटोगोनियम को हम बोल देते हैं प्राइमरी spermatocyte, ठीक। उसके बाद बच्चा आगे, एक प्राइमरी spermatocyte से कितने secondary spermatocyte मिल रहे हैं, दो। तो एक प्राइमरी spermatocyte से, एक प्राइमरी spermatocyte से हमें दो secondary spermatocyte मिल रहे हैं, दो secondary spermatocyte. अच्छा बच्चा, प्राइमरी spermatocyte डिप्लॉयड होता है, ठीक, अभी ऊपर देखा, लेकिन जो secondary spermatocyte होता है वो हैप्लॉयड होता है, ठीक है। तो secondary spermatocyte कैसा होता है, हैप्लॉयड होता है, यानी n equal to twenty three chromosome होते होंगे, ठीक। उसके बाद में बच्चा, एक secondary spermatocyte से कितने स्पर्मेटिड्स मिल रहे हैं, तो दो स्पर्मेटिड्स मिल रहे हैं, ठीक। या एक secondary spermatocyte से कितने स्पर्म मिलते हैं, तो दो स्पर्म मिलते हैं, क्योंकि दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स हैं तो टोटल चार स्पर्मेटिड्स मिलते हैं, इसलिए चार स्पर्म मिलते हैं, ठीक है। तो इन सारी चीजों को हमें याद रखना है। अच्छा, उसके बाद बच्चा हमें क्या याद रखना है कि हमें पता है कि एक सिंगल सिंगल स्पर्मेटोगोनियम, क्योंकि एक की बात कर रहे हैं, एक सिंगल स्पर्मेटोगोनियम के अंदर बच्चा सेवन टाइम माइटोसिस होता है। इसके अंदर क्या होता है, सेवन टाइम्स माइटोसिस होता है। अच्छा, सेवन टाइम माइटोसिस होगा तो टोटल कितने स्पर्मेटोगोनियम बनेंगे भाई? एक बार माइटोसिस होता है तो टोटल दो डॉटर सेल बनते हैं, सेवन टाइम माइटोसिस हो रहा है तो टोटल 128 स्पर्मेटोगोनियम बनेंगे। आप कैलकुलेट करके भी देख सकते हो, 128 स्पर्मेटोगोनिया बनेंगे। हमें पता है यहाँ पे कि एक स्पर्मेटोगोनियम से एक स्पर्मेटोगोनियम से चार स्पर्म बनते हैं, तो हमारे पास टोटल स्पर्मेटोगोनिया कितने हैं, 128। तो 128 स्पर्मेटोगोनिया से कितने स्पर्म बनेंगे, 128 इंटू फोर कर देंगे, क्योंकि एक से चार बने तो टोटल 512 स्पर्म बनेंगे। और ये बच्चा एक स्पर्मेटोगोनिया से एक्चुअली में 512 स्पर्म बने। अच्छा, इसका जो लाइफ साइकिल होता है कि एक स्पर्मेटोगोनियम से 512 स्पर्म बनने का जो लाइफ साइकिल होता है ये एक्चुअली में बच्चा 74 डेज का होता है, ठीक है। तो आपको क्लियर पता नहीं कि स्पर्मेटोगोनियम का क्या मतलब होता है, primary spermatocyte का क्या मतलब होता है, secondary spermatocyte का क्या मतलब होता है, स्पर्मेटिड्स क्या होते हैं, स्पर्म क्या होते हैं, किसकी क्या प्लॉइडी होना चाहिए, ये याद होना चाहिए। अच्छा बच्चा, अब हमने जो स्पर्म का स्ट्रक्चर इस तरीके से खींच दिया है, हम देखेंगे कि एक्चुअली स्पर्म का स्ट्रक्चर क्या होते हैं, इसके कितने पार्ट्स होते हैं, ठीक है, किसने डिस्कवर किया, ठीक है, इन सारी चीजों को हम डिटेल में देखेंगे, ठीक। अब बच्चा हम देखेंगे structure of sperm, structure of sperm. अच्छा अच्छा, स्पर्म को जिसने डिस्कवर किया था साइंटिस्ट का नाम है लीवेनहुक, ठीक है। तो पहला पॉइंट इसमें डिस्कवर्ड बाय साइंटिस्ट का नाम लीवेनहुक। अच्छा बच्चा, एनिमल्स के जो स्पर्म होते हैं, नॉर्मली क्या होता है कि एनिमल्स के जो स्पर्म्स होते हैं वो मोटाइल होते हैं। अगर कोई चीज मोटाइल है तो 110% उसके पास फ्लैजेला प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो अगला पॉइंट वही है, animals sperm are motile and flagellated except Ascaris. Ascaris किसके अंदर आता है बच्चा? तो एस्केरिस आता है नीमेन हेलमेंथिस के अंदर।
अच्छा बच्चा नॉर्मली क्या होता है, लिखा है पॉइंट कि animals sperms are motile and flagellated, यानी नॉर्मली क्या होता है कि जो एनिमल्स के स्पर्म्स होते हैं वो सारे के सारे मोटाइल होते हैं और फ्लैजिलेटेड होते हैं, लेकिन एक्सेप्ट एस्केरिस, यानी एस्केरिस में क्या होता होगा, एस्केरिस के केस में क्या होता है बच्चा, एस्केरिस का जो स्पर्म होता है, स्पर्म तो मोटाइल होता है, तो sperms are motile but flagella absent होता है, बट फ्लैजिला आर एब्सेंट, यानी नॉन फ्लैजिलेटेड होते होंगे, ठीक है। अच्छा तो मूवमेंट कैसे करेंगे, sperm move by amoeboidal movement, ठीक है। नॉर्मली क्या होता है कि एनिमल्स के जो स्पर्म्स होते हैं वो मोटाइल और फ्लैजिलेटेड होते हैं, एक्सेप्ट एस्केरिस। एस्केरिस के केस में क्या होता है बच्चा, जो स्पर्म होता है वो स्पर्म मोटाइल तो होता है, मोटाइल का मतलब मूवमेंट तो शो करेगा, लेकिन उनमें फ्लैजिला एब्सेंट होता है, जिसके वजह से स्पर्म जो मूव करता है वो अमीबॉइडल मूवमेंट करता है। अमीबॉइडल मूवमेंट का सिंपल सा मतलब होता है कि ये अपना शेप चेंज करके मूव करेगा, ठीक है, क्यों, क्योंकि फ्लैजिला नहीं है, ठीक। इसके बाद बच्चा हम देखेंगे एक्चुअली स्पर्म का स्ट्रक्चर देखेंगे, हमें ह्यूमन स्पर्म के बारे में पढ़ना है, ठीक है। अब बच्चा ह्यूमन स्पर्म, ह्यूमन स्पर्म के बच्चा एक्चुअली में चार पार्ट होते हैं। पहले पार्ट्स के नाम देख लेते हैं। पहला जो पार्ट होता है बच्चा वो पार्ट होता है हेड, दूसरा जो पार्ट होता है वो होता है नेक, तीसरा जो पार्ट होता है वो बच्चा बॉडी या मिडिल पार्ट बोल सकते हैं या मिडिल पीस बोल सकते हैं, या इसी को बॉडी लिख सकते हैं, और लास्ट जो पार्ट होता है बच्चा वो टेल पार्ट होता है। तो ह्यूमन स्पर्म के एक्चुअली यही चार पार्ट होते हैं। अच्छा यहीं पर देख लेते हैं कि हेड के अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं। हेड के अंदर एक्चुअली बच्चा दो चीज़ आती हैं, एक आता है एक्रोसोम और दूसरा बच्चा आता है न्यूक्लियस। और नेक के अंदर बच्चा, नेक वाले पार्ट में दो सेंट्रियोल मिलते हैं। अच्छा जो दो सेंट्रियोल मिलते हैं इन दोनों सेंट्रियोल का नाम होगा, तो एक का नाम होता है प्रॉक्सिमल, प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल और दूसरे का नाम होता है बच्चा डिस्टल सेंट्रियोल, ठीक है। उसी तरह बच्चा जो बॉडी वाला पार्ट होता है इसके अंदर भी हमें दो चीज़ें देखने को मिलेंगी, एक माइटोकॉन्ड्रिया शॉर्टकट में एमटी, और दूसरा चीज़ जो हमें देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा एक्साइल फिलामेंट, या इसी एक्साइल फिलामेंट को ही बच्चा बोला जाता है एक्सोनीम, एक्सोनीम। इन सब सारी चीज़ों को हम बच्चा स्टडी करेंगे। टेल वाले पार्ट क्या होता है भैया, ये सबसे लॉन्गेस्ट पार्ट होता है, इसमें nine plus two microtubular arrangement होता है, ठीक है। फिफ्टी माइक्रॉन के आसपास टेल वाले पार्ट का ही केवल लेंथ होता है। अच्छा बच्चा अगर बात किया जाए साइज ऑफ अगर कभी आप लोग को उससे पूछ लिया गया साइज ऑफ स्पर्म, तो स्पर्म की बच्चा जो साइज होती है वो 55 इंटू 5 माइक्रॉन होता है, ठीक। अब इसमें ये वाला 55 जो कि लेंथ होता है और ये जो 5 है ये विड्थ होता है, ठीक है। अब बच्चा हम स्पर्म के स्ट्रक्चर में देखेंगे कि इसके हेड वाले पार्ट को देखेंगे, नेक वाले पार्ट को देखेंगे, मिडिल पीस को देखेंगे और टेल वाले पार्ट को देखेंगे, और इन सारे पार्टों को डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है। साथ में स्ट्रक्चर भी देखेंगे। तो पहला जो हमारा पार्ट था वो था हेड वाला पार्ट। अच्छा, इस हेड के अंदर जो पहला पार्ट था वो था एक्रोसोम, यानी इसके अंदर मैं ए करके लिख सकता हूँ एक्रोसोम, ठीक। और इस एक्रोसोम में बच्चा पहला पॉइंट, ये एक्चुअली में कैप लाइक स्ट्रक्चर होता है, तो पहला पॉइंट कैप लाइक स्ट्रक्चर होता है। अच्छा, दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये है बच्चा कि ये एक्रोसोम एक्चुअली में बनता कैसे, तो गोल्जी बॉडी से एक्रोसोम बनता है। भाई गोल्जी बॉडी क्या है, तो गोल्जी बॉडी एक double membrane bound cell organelles है, ये आपने सेल वाले चैप्टर में पढ़ा होगा, ठीक है। तो वही पॉइंट है कि एक्रोसोम बनता कैसे, तो बनता कैसे, फॉर्म्ड बाय गोल्जी बॉडी, या गोल्जी बॉडी बोलो या गोल्जी अपरेटस बोलो, बात एक ही है, ऑफ स्पर्मेटिड। आपको बस इतना सा याद रखना है कि स्पर्म का जो एक्रोसोम वाला पार्ट होता है वो एक्रोसोम वाला पार्ट गोल्जी बॉडी से बनता है, बस इसके आगे कुछ भी नहीं। अब बच्चा इसके अंदर होता क्या है कि इस एक्रोसोम के अंदर हाइड्रोलिटिक एंजाइम होते हैं, उस हाइड्रोलिटिक एंजाइम को बोला जाता है स्पर्म लाइसिन, और इस स्पर्म लाइसिन के अंदर हाइलुरोनिडेज एंजाइम होता है जो कि डाइजेस्ट करेगा एक के प्लाज्मा मेम्ब्रेन को। भाई एक के प्लाज्मा मेम्ब्रेन को डाइजेस्ट करेगा तभी तो इस स्पर्म का न्यूक्लियस और एक सेल के अंदर जो न्यूक्लियस होगा उसका फ्यूजन होगा, ताकि आगे जाइगोट वगैरह का फॉर्मेशन हो, फिर उससे एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो, ठीक है। तो होता क्या है इसके अंदर एक्रोसोम के अंदर हाइड्रोलिटिक एंजाइम मिलते हैं, ठीक है। और ये जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम होता है इसका नाम क्या होता है बच्चा, इसका नाम होता है स्पर्म लाइसिन। और ये स्पर्म लाइसिन के अंदर क्या होगा, हाइलुरोनिडेस एंजाइम पाया जाता है, ठीक है। तो ये स्पर्म लाइसिन करता क्या है, डाइजेस्ट करेगा, digestion of cell membrane of egg, egg बोलो या ओवम बोलो बात एक ही है। यानी कि सपोज कीजिए कि ये स्पर्म है, ठीक, और इसके अंदर सपोज कर लीजिए कि ये सपोज कीजिए कि ये एक्रोसोम वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट एक्रोसोम है। इस एक्रोसोम के अंदर स्पर्म लाइसिन मिलेंगे जिसके अंदर क्या होता है, हाइलुरोनिडेस एज होगा। ये क्या करेगा बच्चा, जब इसका एक के सेल के साथ फ्यूजन होगा, सपोज कीजिए ये एग है और ये एक का न्यूक्लियस है, ठीक है। तो इस स्पर्म के अंदर जो न्यूक्लियस मिलेंगे और इस एक के अंदर जो न्यूक्लियस मिलेंगे उसको फ्यूज करने के लिए सबसे पहले इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन को डाइजेस्ट करना होगा एक के। तो इस एक के सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन को डाइजेस्ट करने के लिए इसी एक्रोसोम के अंदर स्पर्म लाइसिन पाया जाता है जो कि डाइजेस्ट करेगा एक के सेल मेम्ब्रेन को, ठीक है। उसके बाद बच्चा ये एक्रोसोम वाला पार्ट खत्म। अच्छा, दूसरा पार्ट कौन सा मिलेगा हेड वाले पार्ट में हमें? दूसरा जो पार्ट दिखने को मिलेगा ए के बाद बी, बच्चा दूसरा जो पार्ट मिलेगा वही न्यूक्लियस होगा, न्यूक्लियस यानी ये क्या होगा, हाईली पैक्ड क्रोमेटिन फाइबर, या इसी को आप डीएनए बोल सकते हो, ठीक है, जो कि कितने परसेंट होते हैं, फोर्टी परसेंट होते हैं, ठीक है। अच्छा, ये हेड वाला पार्ट खत्म, यानी स्पर्म के हेड में दो चीज मिलेगा, एक तो एक्रोसोम मिलेगा और एक न्यूक्लियस मिलेगा, ठीक। उसके बाद में हेड के बाद बच्चा कौन सा पार्ट आता है, नेक वाला पार्ट आता है। दूसरे नंबर पे नेक वाला पार्ट आएगा। नेक वाले पार्ट के अंदर आपको पता है कि इसके अंदर दो सेंट्रियोल मिलते हैं। दोनों सेंट्रियोल में से जो पहला सेंट्रियोल होता है बच्चा उसका नाम होता है प्रॉक्सिमल, तो एक प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल होता है और दूसरा बच्चा जो होता है उसे बोलते हैं डिस्टल सेंट्रियोल। अच्छा, अब इनका काम क्या है? ये जो बच्चा प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल होता है इसका काम होता है कि एक्चुअली जब मेल गैमेट यानी स्पर्म और एक सेल का जब फ्यूजन होता है तो फर्स्ट जो क्लीवेज या जो क्लीवेज वर्ड बोलो या डिवीजन वर्ड बोलो बात एक ही है। तो जब मेल स्पर्म और फीमेल एग का फ्यूजन होता है यानी जब सबसे पहली बार डिवीजन होता है तो उसमें इस प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल का रोल होता है। क्या रोल होता है ये जब हम फ्यूजन पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे, ठीक है। तो इसका क्या होता है, रोल इन फर्स्ट क्लीवेज। आप क्लीवेज बोलो डिवीजन बोलो बात एक ही है, ठीक है। क्या होता है जब पढ़ेंगे तब देखेंगे, ठीक है। अभी बस आप इतना याद रख लीजिए कि दो तरह के सेंट्रियोल होते हैं, एक प्रॉक्सिमल होता है एक डिस्टल होता है। जो प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल होता है इसका रोल होता है फर्स्ट क्लीवेज। फर्स्ट क्लीवेज का मतलब ही होता है जब मेल गैमेट स्पर्म और एक का फर्टिलाइजेशन हो तो उस टाइम का, ठीक। डिस्टल जो सेंट्रियोल होता है बच्चा ये एक्ट करता है, act as a basal body की तरह काम करता है, बेसल बॉडी। और किसका बेसल बॉडी भाई, एक्सोनीम या एक्साइल फिलामेंट, ठीक। ये सारे एक्चुअल में डिस्टल वाले पार्ट ये सारे डिजनरेट हो जाते हैं। एक्चुअली स्पर्म से जो पार्ट इस एक सेल के अंदर जाता है वो एक होता है स्पर्म का न्यूक्लियस और दूसरा होता है प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल। इसीलिए हमारे अंदर जो सेंट्रियोल मिलता है वो सेंट्रियोल ये वाला मिलता है प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल यानी पापा से, और जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है वो मम्मी से यानी एक सेल से मिलता है, ठीक है। अब बच्चा नेक वाला पार्ट खत्म, थर्ड जो हमारा पार्ट होता है, थर्ड वाले पार्ट को बोला जाता है बॉडी या मिडिल पार्ट।
इसके अंदर क्या क्या देखने को मिलेंगे भाई? इसके अंदर भैया पहला चीज जो आपको देखने को मिलेगा, इसके अंदर पहला चीज बच्चा देखने को मिलेगा एक्सोनीम, या इसी को बोलते हैं एक्साइल फिलामेंट। और ये होता क्या है, ये एक्चुअली में, ये एक्चुअली में nine plus two microtubular arrangement होता है, अरेंजमेंट, ठीक है। तो ये nine plus two microtubular arrangement होता है, जिसमें कि नाइन पेरिफेरल डुप्लेट फॉर्म में माइक्रोट्यूब्यूल होते हैं और दो बीच में सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल होता है। ये क्लास इलेवन से है, सेल वाले चैप्टर से, ठीक है। यानी आप इतना समझ लो कि जो एक्सोनीम या एक्साइल फिलामेंट्स होते हैं ये एक्चुअली में ट्यूब्यूलिन प्रोटीन से बने होते हैं, ठीक है। एक तरह के कनेक्टिव टिश्यू का सीट होता है, बस इतना ही याद कर लो। दूसरा बच्चा इसके अंदर क्या होते हैं, इस मिडिल वाले पार्ट के अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया पाए जाते हैं, और ये माइटोकॉन्ड्रिया स्पाइरली अरेंज होते हैं इस मिडिल वाले पार्ट में, और यहाँ के माइटोकॉन्ड्रिया को निबेन कर्ण कहते हैं। तो इसमें क्या होगा, दूसरा चीज माइटोकॉन्ड्रिया मिलेगा, और ये जो माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं बच्चा, ये माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ मिल रहे हैं, बॉडी वाले पार्ट में या मिडिल वाले पार्ट में। ये माइटोकॉन्ड्रिया स्पाइरली अरेंज होते हैं, इसीलिए इनको निबेन कर्ण देते हैं, ठीक है। तो mitochondria are spirally arranged in middle या बॉडी पार्ट ऑफ स्पर्म, और इन्हें कहा, क्या कहा जाता है, इन्हीं माइटोकॉन्ड्रिया को बच्चा बोला जाता है निबेन कर्ण। तो निबेन कर्ण कुछ नहीं है, स्पर्म के बॉडी वाले पार्ट में जो माइटोकॉन्ड्रिया मिलते हैं, यही माइटोकॉन्ड्रिया स्पाइरल तरीके से अरेंज होते हैं इस मिडिल पीस या बॉडी वाले पार्ट में, इसी माइटोकॉन्ड्रिया को बोला जाता है निबेन कर्ण। तो हेड वाला पार्ट हो गया, नेक वाला पार्ट हो गया, बॉडी वाला पार्ट हो गया। अब लास्ट वन जो बचा है बच्चा टेल, इसे थोड़ा सा ऊपर करते हैं। फोर्थ नंबर पर जो पार्ट बचता है बच्चा उसे बोलते हैं टेल पार्ट। अच्छा, ये जो टेल वाला पार्ट होता है बच्चा, ये सबसे लॉन्गेस्ट पार्ट होता है, लॉन्गेस्ट पार्ट होता है, ठीक है। सबसे लोअर पार्ट होता है तो लोअर मोस्ट पार्ट होता है। इसकी जो लेंथ होती है वो 50 माइक्रॉन होती है, ठीक है। अच्छा, ये किसका बना था बच्चा, तो ये भी nine plus two microtubular अरेंजमेंट होता है। इस nine plus two microtubular arrangement होता क्या है एक्चुअली में, nine peripheral, nine peripheral duplet microtubule होते हैं। उसी के साथ साथ बच्चा प्लस ये दो टू सेंट्रल सिंगलेट माइक्रोट्यूब्यूल होते हैं, जो कि आप क्लास इलेवेंथ में पढ़े होंगे, ठीक है। तो हेड हो गया, नेक हो गया, बॉडी हो गया, टेल वाला पार्ट हो गया स्पर्म का, ठीक है। अब बच्चा हम स्पर्म का स्ट्रक्चर बनाए देखेंगे कि अच्छा ये हेड वाला पार्ट है, ये नेक है, ये मिडिल पीस है, ये टेल वाला पार्ट है, ठीक है। यानी अब हम फाइनली देखेंगे सारी चीज़ों को पढ़ लिए हम, अब हम देखेंगे Structure of Sperm. हम क्या देखने वाले हैं, Structure of Sperm, ठीक। अब बच्चा होता क्या है कि यहाँ से लेके यहाँ वाला पार्ट तो हेड कहलाता है, ठीक। उसके बाद में यहाँ से लेके यहाँ तक वाला पार्ट नेक कहलाता है। उसके बाद में यहाँ से यहाँ वाला पार्ट बच्चा बॉडी या मिडिल, और यहाँ से लेके बच्चा ये पूरा यहाँ तक वाला पार्ट क्या कहलाएगा, टेल पार्ट कहलाएगा, ठीक है। तो हेड वाला पार्ट हो गया, नेक वाला पार्ट हो गया, बॉडी वाला पार्ट हो गया, टेल वाला पार्ट हो गया। अब देखेंगे हेड वाले पार्ट में दो चीज मिलता है, पहला एक्रोसोम जो कि कैप लाइक स्ट्रक्चर होता है, तो पहला इसी के अंदर हमें एक्रोसोम देखने को मिलेगा। तो ये रहा एक्रोसोम, जिसके अंदर डाइजेस्टिव हाइड्रोलिटिक एंजाइम होता है जो कि डाइजेस्ट करता है किसे, एक के मेम्ब्रेन को। उसके बाद में बच्चा न्यूक्लियस होगा, यानी यहाँ पे न्यूक्लियस होगा। ये हेड वाला पार्ट खत्म। उसके बाद में बच्चा नेक वाले पार्ट में दो सेंट्रियोल मिलते हैं, जो बच्चा ऊपर होता है उसे बोलते हैं प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल और नीचे वाले को बोलते हैं डिस्टल सेंट्रियोल। यानी ये ऊपर है तो ये क्या कहलाएगा, ये प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल होगा, प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल, और ये नीचे वाला डिस्टल सेंट्रियोल होगा, ठीक। उसके बाद बच्चा ये जो बॉडी वाला पार्ट आता है इसके अंदर इस वाले पार्ट को बच्चा बोला जाता है एक्जाइल फिलामेंट या एक्सोनियम। क्या बोला जाता है? एक्जाइल फिलामेंट, या इसी को बोला जाता है एक्सोनियम, ठीक है। वही nine plus two microtubular arrangement of tubulin protein होगा, ठीक। अब बच्चा इसमें होता है क्या है, इसमें जो माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं वो स्पाइरली अरेंज होते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये एक्चुअली में क्या होते हैं, ये होते हैं माइटोकॉन्ड्रिया ही, बट यहाँ पे इन माइटोकॉन्ड्रिया को ही बोला जाता है निबेन कर्न, साइंटिस्ट के नाम पे, ठीक है। उसके बाद में बच्चा ये पूरा पार्ट, ये पूरा पार्ट क्या कहलाएगा, फ्लैजेला कहलाएगा, जो कि ट्यूब्यूलिन प्रोटीन से बना होगा। इसमें भी वही nine plus two microtubular arrangement होगा, ठीक है। तो हेड वाला पार्ट हो गया, नेक हो गया, बॉडी हो गया, टेल। यहाँ पे हमारा स्पर्म टॉपिक कंप्लीट होता है, ठीक है, ओके।